Everyone, welcome to my YouTube channel. आज हम पढ़ेंगे NCERT class 5 Hindi chapter number 1 जो है राख की रस्सी। अब ये राख का मीनिंग क्या है? राख मतलब आप अगर लकड़ी या कागज़ जलाओगे तो जो राख निकलती है उसे हम बोलते हैं इंग्लिश में ऐश, तो उसकी बनी हुई रस्सी। तो चलिए चैप्टर स्टार्ट करते हैं। लोनपोगार तिब्बत के बत्तीसवें राजा सोनगवसेन गानपो के मंत्री थे। वे अपनी चालाकी और हाजिर जवाबी के लिए दूर दूर तक मशहूर थे। कोई उनके सामने टिकता न था। चैन से ज़िंदगी चल रही थी, मगर जब से उनका बेटा बड़ा हुआ था उनके लिए चिंता का विषय बना हुआ था। जो लोनपोगार थे वो तिब्बत के बत्तीसवें राजा सोनगवसेन गानपो के मंत्री थे। वे अपनी चालाकी और हाजिर जवाबी के लिए दूर दूर तक मशहूर थे। जो चालाकी उनकी वो बहुत चालाक थे। और हाजिर जवाबी का मीनिंग रहता है, होता है कि प्रेजेंट रहना, उसके लिए वह दूर दूर तक मशहूर थे। कोई उनके सामने टिकता न था। वो इतने स्ट्रिक्ट थे, कड़क थे कि उनके सामने कोई टिकता न था। उनकी जो ज़िंदगी थी वो चैन से चल रही थी, मतलब मगर जब से उनका बेटा बड़ा हुआ था उनके लिए चिंता का विषय बना हुआ था। और कारण यही था कि वह बहुत भोला था, होशियारी उसे छूकर भी नहीं गई था थी। लोनपोगार ने सोचा, मेरा बेटा बहुत सीधा साधा है, मेरे बाद इसका काम कैसे चलेगा। जो लोनपोगार थे, लोनपोगार ने सोचा मेरा बेटा इतना भोला भाला है, अगर मैं मर जाऊंगा इसका काम कैसे चलेगा। यह है ना, मेरे बाद इसका काम कैसे चलेगा, इसका अर्थ यही होता है कि अगर मैं मर जाऊंगा तो इसका काम कैसे चलेगा। एक दिन लोनपोगार ने अपने बेटे को सौ भेड़ें देते हुए कहा। एक दिन क्या करते हैं वो लोनपोगार को, मतलब लोनपोगार के बेटे को सौ भेड़ देते हुए कहा, तुम इन्हें लेकर शहर जाओ, मगर इन्हें मारना या बेचना नहीं, इन्हें वापस लाना सौ जौ के बोरों के साथ। तो फिर वो सौ भेड़ देते हुए कहा, कहते हैं तुम इन्हें लेकर शहर जाओ, मगर इन्हें मारना या बेचना नहीं, इन्हें वापस लाना सौ बोरों के साथ, वरना मैं तुम्हें घर में नहीं घुसने दूंगा। और अगर उसने वैसा नहीं किया तो वह उसे घर में घुसने नहीं देंगे। इसके बाद उन्होंने बेटे को शहर की तरफ रवाना कर दिया और इतना कहकर उन्होंने अपने बेटे को शहर की तरफ रवाना किया। लोनपोगार का बेटा शहर पहुंच गया। जो लोनपोगार का बेटा था वह शहर पहुंच गया, मगर इतने बोरे जो खरीदने के लिए उसके पास रुपये ही कहाँ थे।
इतने सौ बोरे खरीदने थे, पर उसके पास एक रुपया भी नहीं था। वह इस समस्या पर सोचने विचारने के लिए सड़क किनारे बैठ गया और वो इस विषय पर समझने विचारने के लिए सड़क किनारे बैठ गया, मगर कोई हल उसकी समझ में ही नहीं आ रही थी। पर उसने इतना इतना सॉरी उसने इतना सोचा, मगर उससे कुछ समझ ही नहीं आ रहा था। वह बहुत दुखी था। तभी एक लड़की उसने उसके सामने आ खड़ी हुई। क्या बात है, तुम इतने दुखी क्यों हो? लोनपोगार के बेटे ने अपना हाल कह सुनाया। इसमें इतना दुखी होने की कोई बात नहीं, मैं इसका हल निकाल देती हूँ। जब वो सड़क किनारे बैठा हुआ था, एक लड़की आई उसके सामने और कहा, क्या बात है, तुम इतने दुखी क्यों हो? लोनपोगार के बेटे ने अपना हाल कह सुना। इसका मतलब यह होता है कि उसके साथ जो जो हुआ, मतलब उसके पिताजी ने जो कहा, उसने उस लड़की को कह सुनाया। तब वो लड़की बोलती है, इसमें इतने दुखी होने की कोई बात नहीं है। इतना कहकर वह लड़की ने लड़की ने भेड़ों के बाल उतार कर और इतना कहती है और उस लड़की ने उस भे, उन भेड़ों के बाल उतारे और उन्हें बाज़ार में बेच दिया। इतना कहती है और वो भेड़ों के बाल उतार कर, ये जो बाल होते हैं ना भेड़ों के, ये बाल उतार कर उसने बाज़ार में बेच दिया। जो रुपए मिले उनसे जौ के सौ बोरे खरीद कर उसने घर वापस भेज दिया। और जितने रुपए मिले उससे उन्हें उसने सौ बोरे खरीदे और उसे वापस घर भेज दिया। लोनपोगार के बेटे को लगा कि उसके पिता बहुत खुश होंगे, मगर उसकी आप बीती पर उन्होंने ध्यान नहीं दिया। और जो लोनपोगार का बेटा था उसे लगा कि मेरे पिताजी बहुत खुश होंगे, मगर उसके पिताजी ने उसकी आप बीती पर ध्यान नहीं दिया। वह उठकर कमरे से बाहर चले गए। दूसरे दिन उन्होंने अपने बेटे को बुलाकर कहा, पिछली बार भेड़ों के बाल उतार कर बेचना मुझे ज़रा सी भी पसंद नहीं आई आया। अब तुम दोबारा उन्हीं भेड़ों को लेकर जाओ, उनके साथ जौ के सौ बोरे लेकर ही लौटना। इसके बाद क्या कहते हैं, अब दोबारा तुम उन भेड़ों को लेके जाओ और सौ बोरे खरीद कर ही लौटना। एक बार फिर निराश लोनपोगार का बेटा शहर में उसी जगह जा बैठा। न जाने क्यों उसे यह यकीन था कि वह लड़की उसकी मदद के लिए ज़रूर आएगी और हुआ भी कुछ ऐसा ही।
जो लोनपोगार का निराश बेटा वो वापस जाकर उस शहर जाता है और जाकर उसी जगह पे बैठा था जहाँ वो पहले बैठा था। और उसे यह यकीन था कि वह लड़की ज़रूर आएगी उसके मदद के लिए और हुआ भी कुछ ऐसा ही। उससे उसने अपनी मुश्किल कह सुनाई। इधर देखो वापस आया मुश्किल कह सुनाई। इसका अर्थ वही होता है कि जो जो उसने पिताजी ने पिताजी ने पिताजी ने बोला, उसने वापस उस लड़की को कह सुनाया। अब तो बिना जौ के सौ बोरे के मेरे पिता मुझे घर में ही नहीं घुसने देंगे। लड़की सोचकर बोली, एक तरीका है। उसने भेड़ों के सींग काट लिए। उसने क्या किया? लड़की ने सोचकर बोला, एक तरीका है। उसने क्या किया? भेड़ों के जो सींग थे वो काट कर काट लिए। उन्हें बेचकर जो रुपए मिले उनसे सौ बोरे जो खरीदे। और जिस उन सींगों को बेचकर जितने रुपए मिले उसने सौ बोरे खरीदे और वापस लोनपोगार के बेटे को सौंप कर वह चली गई। भेड़े और जौ के सौ बोरे पिता के हवाले करते हुए लोनपोगार का बेटा खुश था। उसने विजयी भाव से सारी कहानी कह सुनाई और अपने पिताजी को भेड़े और सौ बोरे सौंप कर वह खुश था और उसने अपने पिताजी को सारी कह सुनाई। सुनकर लोनपोगार बोले, उस लड़की से कहो कि हमें नौ हाथ लंबी rakh ki rassi बनाकर दे। उनके बेटे ने लड़की के पास जाकर पिता का संदेश दोहरा दिया। जो लोनपोगार थे, लोनपोगार ने उस ल, अपने बेटे से कहा कि उस लड़की से जाके कहो हमें नौ हाथ लंबी राख की रस्सी चाहिए। और उसने क्या किया, यह संदेश उस लड़की को जाकर दोहरा दिया। लड़की ने एक शर्त रखी, मैं रस्सी बना तो दूँगी मगर तुम्हारे पिता को वह गले में पहननी होगी। लोनपोगार ने सोचा ऐसी रस्सी बनाना ही असंभव है, इसलिए लड़की की शर्त मंजूर कर ली। और जो लोनपोगार थे, लोनपोगार ने सोचा ऐसी रस्सी तो बनाना ही मुश्किल है, इसलिए उन्होंने यह शर्त मंजूर कर ली। अगले दिन वह लड़की नौ हाथ लंबी रस्सी ली, उसे पत्थर के सिल पर उसने क्या किया, अगले दिन उसने नौ हाथ लंबी रस्सी ली और उसे पत्थर के सिल पर रख लिया और उसे जला दिया। रस्सी जल गई मगर रस्सी के आकार की राख बच गई। इसे वह सिल समेत लोनपोगार के पास ले गई और उसे पहनने के लिए कहा। और लड़की ने क्या किया, अगले दिन उसने नौ हाथ लंबी रस्सी ली और पत्थर की सील पर उसे जला दिया और रस्सी जल गई मगर रस्सी के आकार की राख तो बच गई। उससे उसने उसे सील सिला सिला और फिर लोनपोगार के पास अगले दिन उसने ले गई। लोनपोगार रस्सी देखकर चकित रह गए। वे जानते थे कि राख की रस्सी को गले में पहनना तो दूर, उठाना भी मुश्किल है, हाथ लगाते ही वह टूट जाएगी। लोनपोगार को, लोनपोगार जो रस्सी देखकर चकित रह गए और वो जानते थे कि राख की रस्सी को तो पहनना दूर, उसे उठाना भी मुश्किल है, उसे हाथ लगाते ही टूट जाएगी। लड़की की समझदारी के सामने उनकी अपनी चालाकी धरी रह गई। बिना वक्त गंवाए लोनपोगार ने अपने बेटे की शादी का प्रस्ताव लड़की के सामने रख दिया। धूमधाम से उन दोनों की शादी हो गई। और उस लड़की की चालाकी के, उस समझा, समझदारी के आगे लोनपोगार की एक न चली और उन्होंने बिना वक्त गंवाए अपने बेटे की शादी उस लड़की से शादी कर दी। Thank you. अगर आपको कुछ भी प्रॉब्लम होगा तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा। Thank you. Bye bye.